नमस्कार, स्वागत है आपका स्टेट न्यूज बुलेटिन में और मैं हूं आपके साथ अदिति। चलिए खबरों पर जाने से पहले नजर डाल लेते हैं हेडलाइंस पर। चक्रवात ताउते का कहर, नौसेना ने तूफान में फंसे बार्ज पी 305 पर सवार 146 लोगों को बचाया। प्रधानमंत्री मोदी आज कोविड मैनेजमेंट पर करेंगे चर्चा, राज्यों जिलों के अधिकारियों से की बात। ब्रह्म मुहूर्त में खुले बद्रीनाथ धाम के कपाट, पीएम मोदी के नाम से हुई पहली पूजा। और अब खबरें विस्तार से। भारतीय नौसेना ने अरब सागर में आए चक्रवाती तूफान ताउते के कारण समुद्र में अनियंत्रित होकर बहे एक बार्ज पर सवार 146 लोगों को बचाया और बाकियों की तलाश अभी जारी है। एक अधिकारी के अनुसार नौसेना ने बचाव कार्य के लिए मंगलवार सुबह पी इक्यासी को तैनात किया था। ये खोज और बचाव कार्यों के लिए नौसेना का बहुमिशन समुद्री गश्ती विमान है। इससे पहले सोमवार को निर्माण कंपनी एफकांस के बम्बई हाईतेल क्षेत्र के अपतटीय उत्खनन के लिए तैनात दो बजरे लंगर से खिसके और समुद्र में अनियंत्रित होकर बहने लगे, जिसकी जानकारी मिलने के बाद नौसेना ने तीन फ्रंटलाइन युद्धपोत तैनात किए। इन दो बार्ज पर 410 लोग सवार थे। प्रधानमंत्री मोदी ने आज राज्यों और जिलों के क्षेत्रीय अधिकारियों से संवाद किया और कोविड 19 महामारी के दौरान उनके अनुभव सुने। प्रधानमंत्री कार्यालय की ओर से जारी एक बयान में कहा गया कि जिन राज्यों और जिलों के क्षेत्रीय अधिकारियों से बातचीत होगी, उनमें से कई जिलों में कोरोना संक्रमण के मामले तेजी से देखे गए हैं। बयान में कहा गया कि विभिन्न राज्यों और जिलों में कोविड 19 के खिलाफ लड़ाई के क्षेत्रीय स्तर के अधिकारियों द्वारा आगे बढ़कर नेतृत्व किया जा रहा है। उनमें से कई ने अच्छी पहल की है और कल्पनाशील समाधान लागू है। प्रधानमंत्री मोदी ने बैठक के दौरान कहा कि यदि आपको लगता है कि आपका सुझाव कोरोना संक्रमण के नियंत्रण में उपयोगी है तो जरूर सभी को बताएं। बाबा बद्रीनाथ धाम के कपाट विधि विधान से ब्रह्ममुहूर्त में पुष्य नक्षत्र और वृष लगन में चार बजकर पंद्रह मिनट पर आज खोल दिए गए। सबसे पहले मुख्य पुजारी रावलेश्वरी प्रसाद नंबूदरी, धर्माधिकारी भुवन चंद्र उनियाल और हक हकूकदारी ने मंदिर में प्रवेश किया। भगवान बद्रीनाथ की पूजा अर्चना की गई। साथ ही लोगों को कोरोना महामारी से निजात पाने के लिए बद्री विशाल से प्रार्थना की गई। इस अवसर पर मंदिर की सजावट देखने लायक थी। मंदिर को 20 क्विंटल फूलों से सजाया गया था।
खबर राजधानी जयपुर के चोमू से है, जहां प्रदेश में कोरोना संक्रमण से बचने के लिए सोशल डिस्टेंसिंग रखने की अपील की जा रही है। शहरों में माइक लगाकर अनाउंस किया जा रहा है। कोरोना की चेन तोड़ने के लिए प्रदेश सरकार को लॉकडाउन लगाना पड़ा था, लेकिन दूसरी तरफ भीड़ की तस्वीरें डरा रही हैं। ये तस्वीरें राजधानी जयपुर के चोमू की है, जहां वैक्सीनेशन सेंटर पर वैक्सीन लगवाने के लिए आए लोग सोशल डिस्टेंसिंग भूल गए। शहर के स्टेशन रोड पर स्थित राजकीय शहरी चिकित्सा केंद्र में वैक्सीनेशन सेंटर पर भीड़ का ऐसा नजारा नजर आया कि लोग वैक्सीन की जगह कहीं कोरोना संक्रमण गिफ्ट में ना ले जाएं। डर इस बात का था कि यदि यहां कोरोना फैला तो कंट्रोल करने में समस्या होगी। वैक्सीनेशन सेंटर पर लोग अपनी जिम्मेदारी को भूल गए। बाद में चोमू थाना पुलिस मौके पर पहुंची और पालना कराई। इधर वैक्सीनेशन सेंटर पर तैनात कर्मचारियों पर स्थानीय नागरिकों ने भेदभाव करने के आरोप लगाए हैं। इसकी शिकायत शहर के लोगों ने विधायक रामलाल शर्मा को की। बाद में विधायक वैक्सीनेशन सेंटर पर पहुंचे। वहीं कर्मचारियों को हिदायत दी है कि जिन लोगों का रजिस्ट्रेशन है सिर्फ उन्हें ही वैक्सीन लगाई जाए। विधायक रामलाल शर्मा ने उपखंड अधिकारी और ब्लॉक सीएमएचओ को पूरे मामले से अवगत कराया। खबर बारां के छिपा बड़ौद से है, जहां सब्जी मंडी में स्थित पुराना आबकारी विभाग का ऑफिस अब खंडर में तब्दील होता जा रहा है। कभी इस ऑफिस में आला अधिकारी बैठा करते थे, तो वहीं आज ये ऑफिस दयनीय दशा में हो गई है। असामाजिक तत्वों द्वारा कुछ दिनों पहले आबकारी विभाग का मेन गेट तोड़ दिया गया। वहीं ऑफिस में रखे सामानों को चोर अब निशाना बना रहे हैं। हालात इतने बदतर हैं कि जगह-जगह कचरे के ढेर लगे हैं और सब्जियां सड़ रही है, चारों ओर कचरा फैला है, लेकिन प्रशासन और विभागीय अधिकारी कोई कार्रवाई नहीं कर रहा। वहीं लोग ऑफिस में सड़ी हुई सब्जियां फेंक रहे हैं, ऑफिस में सुअर घूम रहे हैं, गंदगी फैली है और चारों तरफ बदबू है, जिसके चलते बीमारियां भी घर कर जाती हैं। दिनों दिन गंदगी फैलती जा रही है, तो वहीं आबकारी विभाग के द्वारा इस ओर कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा। खबर रायसिंह नगर से है, जहां इस समय देश सहित पूरा विश्व सदी की सबसे बड़ी महामारी से जूझ रहा है। कोरोना वायरस की दूसरी लहर की चपेट में आने से भारत की स्वास्थ्य सेवा पूरी तरह चरमरा गई है। इस व्यवस्था से देश की जनता को बचाने और जानलेवा वायरस को हराने के लिए डॉक्टर और पुलिस प्रशासन कोरोना योद्धा बनकर आए हैं। जहां एक और अस्पतालों में डॉक्टर कोरोना वायरस की चपेट में आ चुके लोगों की जिंदगियां बचाने में लगे हैं, तो वहीं पुलिस प्रशासन संक्रमण के प्रसार को कम करने के लिए दिन रात सड़कों पर मुस्तैदी से डटे हैं। कस्बे के पुलिस थाना में नियुक्त सहायक उप निरीक्षक सुभाष विश्नोई भी पूरी तरह मुस्तैद नजर आए हैं। कस्बे में वायरस का प्रसार कम हो, कस्बावासी सभी नागरिक सुरक्षित रहें, इसके लिए वे जी जान से अपनी जिम्मेदारी निभाने में लगे हैं। बेमतलब बाहर घूमने वालों को इस महामारी की गंभीरता समझाने के साथ ही वो सरकार द्वारा बनाए गए नियमों की पालना करवाने के लिए सख्ती दिखा रहे हैं। नियमों की अवहेलना करने वालों के खिलाफ उनकी कार्रवाई लगातार जारी है। बाजार में घूमने वालों के लगातार चालान कट रहे हैं। सोमवार को कई लोगों को बेवजह घूमते पाए जाने पर चालान काटे गए। वहीं ग्यारह टी के रेलवे फाटक पर फल विक्रेता पर भी कार्रवाई की गई। ऐसे मुश्किल दौर में पुलिसकर्मी और चिकित्सकों का एक और कार्य बढ़ा दिया है, तो वहीं उनके संक्रमित होने का खतरा भी हमेशा बना रहता है। ऐसे में लोगों को समझने की आवश्यकता है कि प्रशासन द्वारा बनाए गए नियमों की पालना कर अपने आप को और पुलिस प्रशासन को बचाए रखे। खबर राशमी से है, जहां उपखंड मुख्यालय पर स्थित सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के निर्देशन में राशमी कस्बे के सहकारी समिति परिसर में 18 से 44 वर्ग के विभागीय कार्मिकों, ई मित्रों, पेट्रोल पंप कर्मचारियों, वन विभाग, पशुपालन विभाग, पुलिस विभाग, राशन डीलर सहित तहसील क्षेत्र के पत्रकारों का टीकाकरण किया गया। ब्लॉक मुख्य चिकित्सा अधिकारी मेघराम मीणा ने बताया कि प्रातः 9 बजे टीकाकरण का कार्य शुरू हुआ, जिसमें कुल एक व्यक्तियों ने टीके लगाए। उन्होंने बताया विभाग को 208 का लक्ष्य मिला था, जिसके मुकाबले एक व्यक्ति टीकाकरण के लिए पहुंचे। टीकाकरण के इस कार्य में शिक्षा विभाग के साथ ही चिकित्सा विभाग की टीम में मेल नर्स पृथ्वीराज रेगर, अध्यापक कैलाश चंद्र, एएनएम निशा गर्ग, आशा सहयोगिनी रेखा बैरवा और कार्मिकों ने सहयोग किया। खबर देचू से है, जहां कोरोना की दूसरी लहर के प्रकोप को देखते हुए भामाशाह राठौड़ और सरपंच गांव के असहाय और गरीबों को निरंतर मदद कर रहे हैं। हर जरूरतमंद की मदद के लिए उनके बीच पहुंच रहे हैं। हॉस्पिटल के संबंधित कार्य हो या लगातार लोगों की सेवा में लगे हैं। देचू गांव के अंदर राशन किट वितरण किए गए और मास्क भी वितरण किए गए। सरपंच और भामाशाह ने कहा कि प्रत्येक घर तक पहुंचेंगे और संदेश पहुंचेगा कि हमें मिलकर लड़ना है। यह आपदा बड़ी है और हम एक दूसरे का सहयोग कर मानवता का धर्म निभाएं। सरपंच संघ के अध्यक्ष भवानी सिंह राठौड़ ने सब लोगों को भरोसा दिलाया कि आपकी मदद करने के लिए वे हमेशा तैयार रहेंगे। कोरोना संकट में सरकार पूरी तरह उनके साथ है, हर संभव सहायता मिलेगी। सोशल डिस्टेंस बनाए रखें, आइसोलेशन में रहें, भयभीत ना हो, अफवाहों पर ध्यान न दें। खबर भरतपुर के बयाना से है, जहां मंगलवार को 45 साल से ज्यादा उम्र के लोगों का वैक्सीनेशन होना था। इस वैक्सीनेशन सेंटर में देवनारायण राजकीय बालिका महाविद्यालय को बनाया गया। वैक्सीनेशन का काम सुबह 9 बजे से शुरू किया जाना था और इसी को लेकर सेंटर पर लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी। कतारों में आए लोगों को एक घंटा से ज्यादा बीत जाने पर भी वैक्सीनेशन का काम शुरू नहीं हो सका। तो वहीं वैक्सीन लगवाने आए लोगों का आरोप है कि मेडिकल विभाग की ओर से सुबह 9 बजे से वैक्सीन लगाए जाने की सूचना मिली, लेकिन इस वैक्सीनेशन केंद्र पर 10 बजे तक न तो कोई व्यक्ति लगाने वाला था, न कोई नर्सिंग स्टाफ आया और न ही वैक्सीनेशन सेंटर का ताला खोला गया, जिसके कारण वैक्सीन लगवाने आने वालों लोगों को बरसात में वैक्सीन सेंटर के बाहर घंटों तक खड़ा रहना पड़ा।
टाइम काफ़ी हो चुका है, टाइम से ज़्यादा टाइम हो गया, कर्मचारी कोई आया नहीं, स्टाफ कोई आया नहीं, इसलिए उनका वेट कर करके जनता परेशान हो रही है। आप देख ही रहे हो कितनी जनता परेशान हो रही है, आप देख लो।
कितना टाइम हो गया होगा करीब?
करीब यहाँ हमको घंटा भर हो गया, ज़्यादा घंटा भर से।
बैठे बैठे एक घंटे से अधिक हो गए और साढ़े नौ पौने दस के टाइम हो गया है साहब और काफ़ी भीड़ हो गई है।
एक घंटे से अधिक। दो बार फ़ोन कर चुके।
दो तीन बार डॉक्टर साहब को भी फ़ोन कर दिया है, कोई अभी से कोई नहीं आया है साहब, ताला भी नहीं खुला है साहब।
अभी ताला भी नहीं खुला है।
और सभी यात्री सभी लोग इस टाइम नौ पैंतीस हो रहे हैं और सभी लोग परेशान हो रहे हैं साहब।
इस टाइम नौ पैंतीस हो रहे हैं।
और इसी के साथ फिलहाल स्टेट न्यूज बुलेटिन में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए DPK NEWS के साथ। नमस्कार।